बायोगैस एक तरह का प्राकृतिक ईंधन है जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जैविक कचरे जैसे खाना या गोबर के सड़ने से बनता है। इसमें मुख्य रूप से दो गैसें मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड निकलती हैं। बायोगैस में 50 से पैंसठ प्रतिशत तक मीथेन होता है, इसलिए ये ज्वलनशील होती है और एक गहरी नीली लौ उत्पन्न करती है, जिसे ईंधन के रूप में उपयोग किया जाता है।
इसमें पावर लोड आता है न तो बर्तन जल्दी गर्म होता है इसी में यही गोबर गैस वाला में।
अच्छा। और उसमें एलपीजी में जल्दी नहीं होता है?
नहीं, उसमें नहीं होता है, उसमें उतना लौए नहीं रहता है तो गर्म कैसे होगा।
बायोगैस पर निर्भरता बढ़ाने के लिए भारत सरकार ने गोबरधन योजना की शुरुआत की। जी ओ बी ए आर धन यानी galvanising organic bio agro resources Dhan Yojana Swachh Bharat mission ग्रामीण और लोहिया स्वच्छ बिहार अभियान के तहत चलाई जा रही है। इस योजना के अंतर्गत जिला स्तर पर बायोगैस प्लांट बनाए जाने हैं। गोबरधन की आधिकारिक वेबसाइट पर उपलब्ध आंकड़ों के मुताबिक अक्टूबर 2024 तक कुल 1340 प्लांट रजिस्टर किए जा चुके हैं। इनमें करीब पैंसठ प्रतिशत प्लांट्स के चालू होने का दावा किया गया है। आंकड़े बताते हैं कि बिहार के 38 जिलों में 14 प्लांट ऑपरेशनल हैं और 29 जगहों पर निर्माण कार्य चल रहा है।
पूरे सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की स्ट्रेटजी में ये भी एक कंपोनेंट है कि हम लोग बायोगैस प्लांट्स लगाएं, स्पेशली क्योंकि गोबर का जो अगर सही तरीके से निष्पादन या उसका निस्तारण हम लोगों को करना है तो बायोगैस प्लांट्स का इम्पोर्टेंस का महसूस हुआ। तो हम लोगों ने सभी ज़िलों में अभी फ़िलहाल एक एक बायोगैस प्लांट लगाया है और उसकी लागत लगभग 50 लाख के आसपास है, इंक्लूडिंग 3 इयर्स डीएलपी पीरियड। वो हम लोग अभी 31 ज़िलों में लगभग बना चुके हैं और 15-16 जगह फंक्शनल, बाकी जगह उसको हम लोग ऑपरेशनल बना रहे हैं।
बायोगैस प्लांट मुख्यतः तीन तरह के डिजाइन में होते हैं। बिहार में फिक्स्ड डोम स्टाइल को अपनाया जा रहा है। पटना जिले के धनरुआ प्रखंड अंतर्गत सोनमई पंचायत में मई 2023 से 60 क्यूबिक मीटर क्षमता वाला बायोगैस प्लांट चल रहा है। इसमें रोजाना 1500 किलोग्राम गोबर की खपत होती है, जिससे करीब 20-22 घरों में सुबह शाम दो-दो घंटे गैस की सप्लाई की जा रही है। गैस की सप्लाई प्लांट के आसपास के घरों में की जाती है, जबकि गोबर की आपूर्ति पूरे पंचायत के किसान करते हैं। सोनमई की महिलाएं पहले गोबर का गोईठा या उपला बनाकर बेचती थीं, जिसमें काफी शारीरिक परिश्रम लगता है, मगर वे खुश हैं कि अब बिना किसी मेहनत के उनको गोबर के पैसे मिल रहे हैं।
अभी घर पर हैं दो प्राणी अपने दो गो बच्चा।
आ दो पोता है एगो बहू है।
अच्छा तो पाँच छः लोग का खाना डेली बनता है?
बन रहा है हाँ।
तो सब गोबर गैस पे बन जाता है?
बन जाता है शाम के शाम।
तीनों टाइम का?
ना शाम के शाम खाली शाम वाला भोजन बनता है।
सिर्फ शाम वाला?
खाली शाम वाला हाँ।
अच्छा तो आप लोग पहले गोबर का क्या करते थे? पहले गोबर कहाँ रहते थे?
पहले वही ठोकते ठठाते थे गोइठा गंडा पर बेचते थे जरते थे। अब नहीं गोइठा बेचते हैं अब काम भर ठोकते हैं बाकी गोबर सिंगार देते हैं। सानते थे ठोकते थे छुड़ाते पसारते थे बरखा बुनी से उठा के जोगा के बचा के रखते थे तो पैसा होता था। इसमें कि सर के उठा के जर कर देते हैं और बिक जाता है। मेहनत कम है पैसा है। और उसमें कि मेहनत करने पर पैसा था इसमें बगैर मेहनत के पैसा है।
गोबर का क्या वैल्यू फिक्स हुआ है, क्या रेट है?
पचास पैसे किलो हम लोग लेते हैं और छः सौ रुपया महीना लेते हैं जो लाभुक हैं उनसे। चूँकि एलपीजी सिलेंडर आपको हज़ार रुपया में कम से कम मिनिमम मिल रहा है, अभी हज़ार ग्यारह सौ में भी चलता था। हम लोग छः सौ रुपया लेते हैं। सुबह दो घंटा छः से आठ और शाम में छः से आठ गैस का सप्लाई देते हैं।
गोबरधन योजना के तहत पशुपालकों से गोबर खरीदा जाता है। पहले गोबर को एक इनलेट के जरिए बायोगैस प्लांट के डाइजेस्टर में डाला जाता है। यह गोबर से गैस बनती है जो बलून शेड में इकट्ठा होती है। जो गैस बनती है उसे पाइप के माध्यम से लोगों के घरों में चूल्हों तक पहुंचाया जाता है। चूल्हों में गैस की खपत को मापने के लिए मीटर का उपयोग किया जाता है। बायोगैस बनाने के बाद बचा हुआ गोबर खाद के रूप में आउटलेट में जमा हो जाता है, जिसे खेती के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। बायोगैस प्लांट की प्रक्रिया सरल है, लेकिन बिहार में अब भी इसके सामने कई चुनौतियां हैं। 3 अक्टूबर 2024 को जब हम सोनमई गए तो पता चला कि डाइजेस्टर में दरार आने से कई दिनों तक प्लांट बंद था। मरम्मत के बाद कुछ रोज पहले ही इसे वापस शुरू किया था।
रेगुलर गैस का सप्लाई होता है यहाँ पे?
रेगुलर गोबर फिटिंग होता है तो सप्लाई होता है सर।
अच्छा, आठ महीने में कितना दिन चला होगा लगभग? बीच में कभी बंद हुआ?
ये तो हाल फिलहाल में सर जो डायलिस्टर क्रैक कर गया था, चार दिन से चालू सप्लाई दिया जा रहा है।
अच्छा, वो क्रैक किया था तो कितने दिन बंद रहा?
बंद रह गया लमसम में तीन महीना या चार महीना के लमसम।
अच्छा, तो अभी चार दिन पहले फिर स्टार्ट हुआ है।
जी।
इसी तरह 30 सितंबर 2024 को जब हम सुपौल जिले की अमहा पंचायत गए तो वहां का प्लांट बंद पड़ा था। यहाँ 80 क्यूबिक मीटर क्षमता वाला बायोगैस प्लांट अक्टूबर 2023 में बनाया गया है। इसमें रोजाना 2000 किलोग्राम गोबर की खपत से 31 घरों में गैस की सप्लाई की जा सकती है। लेकिन यहाँ गोबर की तय कीमत 50 पैसे प्रति किलो से किसान खुश नहीं हैं। हालांकि गोबरधन योजना के तहत सरकार ने न तो गोबर का रेट तय किया है और न उससे उत्पन्न होने वाले गैस की दर फिक्स की गई है। ये निर्णय स्थानीय लोगों पर छोड़ दिया गया है। वहीं किशनगंज जिले में प्लांट के लिए जमीन के चयन में कई अड़चनें आईं।
हालामाला पंचायत में प्लांट बनाया गया है, लेकिन चार दीवारी के इंतजार में प्लांट अब तक शुरू नहीं हो पाया है।
क्या है बंदे, क्या वजह, क्या दिक्कत है?
गोबर नहीं आ रहा है।
क्यों नहीं आ रहा है गोबर?
गोबर इसलिए नहीं आ रहा था कि गाँव वाले जो है ना पब्लिक, पहले पचास पैसे के जी गोबर दे रहा था। अब गाँव वाले बोल रहा है कि एक रुपया से कम में हम नहीं देंगे।
तो आप लोग जैसे गोबर उबर होता है उसका करते क्या है, कहाँ इस्तेमाल करते हैं?
खेत में।
खेत में देते हैं।
हम्म।
और तो बेचते उचते भी हैं कहीं?
नहीं नहीं बेचते हैं, जिसको ज़्यादा होता है खेत से ज़्यादा तो बेच लेता है।
कहाँ बेचता है किसको?
किसाने को देता है।
तो ऐसे क्या रेट में बेचता है किसान को बेचे तो?
दो हज़ार अठारह सौ ऐसे टेलर के हिसाब से।
गोबर का दर कोई निर्धारित नहीं है, चूँकि वो आपको ऑपरेट करना है और हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि कम्युनिटी के माध्यम से ऑपरेट करें, तो ये परिकल्पना पूरे प्रोग्राम में हम लोगों ने नहीं रखी है कि गोबर आपको किस दर पर लेना है। कहीं पर फ्री ऑफ कॉस्ट भी अवेलेबल हो सकता है, कहीं पर जैसे 25 पैसा, 50 पैसा, 1 रुपया, कुछ भी दर हो सकता है, बशर्ते कि आप प्लांट को मैक्सिमम एफिशिएंसी तक चला पाएँ, और अगर चला पाएंगे तो फिर आप अपनी कॉस्ट को रिकवर कर पाएँ।
एलपीजी और बायोगैस के गुणों में अंतर होने के कारण ये गैसें एक दूसरे के स्थान पर उपयोग नहीं की जा सकती। बिना मॉडिफिकेशन के बायोगैस को एलपीजी चूल्हे में सही ढंग से नहीं जलाया जा सकता। बायोगैस चूल्हे को विशेष रूप से इसके कुशल और सुरक्षित उपयोग के लिए डिजाइन किया जाता है, जिससे धुआं रहित दहन और ऊर्जा का उचित उपयोग सुनिश्चित हो सके।
चूल्हा वूल्हा खरीद के लिए?
नहीं, वैसे मिला है चूल्हा वो जो है वैसे दिया था यहाँ पर, फ्री में दिया था।
सब ऐसे फ्री में दिया?
फिलहाल इन प्लांट्स में केवल गोबर का इस्तेमाल किया जा रहा है, मगर इसमें रसोई के बचे हुए खाने, फसल के अवशेष और बाजार के कचरे भी जोड़े जा सकते हैं। प्लांट से बायोगैस के अलावा अवशेष के रूप में ठोस व तरल जैविक खाद भी मिलता है, जिसकी मात्रा फिलहाल बहुत कम है।
जब तक प्रैक्टिकल उन लोग को मिलेगा नहीं खाद, तब तक वो लोग कैसे विश्वास करेगा।
जलवायु परिवर्तन के मामले में बिहार देश के अति संवेदनशील राज्यों में शामिल है। राज्य का उत्तरी हिस्सा बाढ़ से प्रभावित रहता है तो दक्षिणी हिस्सा सुखाड़ का दंश झेलता है। भारत सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार जलवायु परिवर्तन संवेदनशीलता के मामले में 29 राज्यों में बिहार का रैंक छठवां है। भारत में ऐसे कई उदाहरण हैं जहां एक-एक बायोगैस प्लांट से हजारों घरों में गैस की सप्लाई की जा रही है।
बिहार में गोबर की कोई कमी नहीं है, इसलिए राज्य के लिए इस ओर कदम बढ़ाना कारगर हो सकता है।
लोगों को पहले टेक्निकली स्ट्रांग करना होगा, सेकेंड स्टेज पे उन्हें बताना होगा कि हाँ इस इस ची, इन चीज़ों को हम यूटिलाइज़ कर सकते हैं और उसका जो बाय प्रोडक्ट का वैल्यू है उसके साथ साथ कुछ और एडिशनल बेनिफिट उनको देना होगा। जैसे स्लरी का बेनिफिट होता है, स्लरी अगर डायरेक्ट आप एग्रीकल्चर लैंड में डाल देते हैं तो उसका न्यूट्रिटिव वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है। एट द सेम टाइम उसका और भी कुछ बाय प्रोडक्ट्स बनता है, प्रॉम है या फिर अदर चीज़ें हैं, तो उनको बना के और उसके बेनिफिट्स को हम फार्मर्स तक शेयर करें। हमारे पास तो पॉपुलेशन ज़्यादा है, कई ऐसी कंट्रीज़ हैं जिनके पास, अरेबियन कंट्रीज़ हैं जिनके पास का आ, मतलब लाइव स्टॉक का पॉपुलेशन काफ़ी कम है, तो उनकी ओर से डिमांड आया है कि आप इसको हमारे पास भेजो। तो इसको कैसे चैनलाइज करें, कैसे आगे यूज़ करें, इस पे हमें काम करने की ज़रूरत है, सो दैट कि फार्मर्स को और जो ऑनर्स हैं लाइव स्टॉक के उनको ज़्यादा फ़ायदा हो पाए।
संसद में एक सवाल के जवाब में 24 जुलाई 2024 को नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री प्रहलाद जोशी ने बताया कि जल शक्ति मंत्रालय के स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण फ़ेज़ टू के तहत गोबरधन योजना के अंतर्गत मॉडल सामुदायिक बायोगैस संयंत्रों की स्थापना के लिए प्रति ज़िले को 50 लाख रुपए तक की वित्तीय सहायता प्रदान की जा रही है। इसके अलावा नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय, ग्रामीण विकास मंत्रालय और आवास और शहरी कार्य मंत्रालय भी विभिन्न योजनाओं के तहत बायोगैस प्लांट स्थापित करवा रहे हैं।
अब हम लोग अगर ये अच्छा इसमें सफल होते हैं तो ये हम लोग नंबर बढ़ाया भी जा सकता है। कोई लिमिट ऐसा नहीं है कि एक ज़िले में एक ही बनाना है। अगर सक्सेसफुली एग्जीक्यूट होगा और चलेगा तो हम लोग उसको बढ़ा सकते हैं।
कुछ बड़े डेयरीज़ के साथ हम लोग कोलैबोरेट करके इसको अप स्केल कर सकते हैं और एक पूरे विलेज को या फिर एक ब्लॉक को कन्वर्ट कर सकते हैं बायोगैस प्लांट में। लाइक अभी आप लोग देख रहे होंगे कि सुधा डेयरी है या फिर जो अदर डेयरीज़ है बिहार में आ रही है, उस डेयरी के साथ भी कोलैबोरेशन किया जा सकता है और लोगों तक बड़ी आसानी से बायोगैस का सुविधा पहुंचाया जा सकता है। आप ग्राम स्तर पे ये भी देखते होंगे कि मिल्क का सेंटर है, लोग एक कोलैबोरेटिव अप्रोच लेके दूध को डिफरेंट फेडरेशन तक पहुंचाते हैं। तो इसी तरह अगर वो गोबर को भी किसी एक सेंटर तक पहुंचाएंगे तो काफ़ी अच्छे से और ईजली ईजली बायोगैस का प्रोडक्शन एक विलेज स्तर पे किया जा सकता है।